तेजो देगी फत्य को डिवार्स और करेगी मूव ओन वेल दोस्तों आपकी फेवरिट शो उडारिया की अपकमिंग एपिसोड में बहुत ही इंट्रस्टिंग ट्रोइस्ट आने वाला है क्या दिखाया है शो के प्रोमो में चलिए जल्दी से जानते है तो दोस्तों उडारिया की अपकमिंग एपिसोड में आपको देखने को मिलने वाला है कि जेल में जहां फत्य और तेजो दोनों बंध हैं दोनों को एक दूसरे के साथ समय बिताने का भी मौका मिल गया है ऐसे में दोनों के बीच में बातचीत होगी और फत्य तेजो को समझाने की कोशिश करेगा कि उसे अब डिवार्स दे देना चाहिए और विर्ख हाउस से चले जाना चाहिए इसी में सब की भलाई है ऐसे में दोस्तों तेजो भी फैसला कर लेगी और फत्य से कहती हुई नजर आएगी कि फत्य तुम बिलकुल सही कह रही हो मुझे अब तुम्हें डिवार्स दे देना चाहिए और अब मैं तुम्हें डिवार्स दूँगी मैंने फैसला कर लिया है और मैं पापाजी से भी के कह दूंगी कि मैं अब मुवान करना चाहती हूं इस बात सुनकर फटै खुश तो होगा ही लेकिन शौक भी होगा क्योंकि फाइनली अब उन दोनों का डिवार्स होगा तो दोस्तों तेजों ने कर लिया है बहुत बड़ा फैसला देगी वह फटै को डिवार्स वही इन सब बातों की बात में जेल में ही फटै और तेजों एक दूसरे के करीब ही रहते हुई नजर आएंगे फटै तेजों के कंधे पर सर रख कर सोएगा वेल अगर अब तेजों ने फैसला कर ही लिया है कि वह फटै को तलाग देगी तो इसका मतलब साफ है कि जैस्मिन का रास्ता साफ होने वाला है लेकिन क्या सच में डेवौर्स देने के बाद में फटै जैस्मिन के साथ खुश रहए पाएगा सबसे बड़ा सवाल क्या परिवार वाले यह डेवर्स होने भी देंगे क्या रोक लेंगे तेजों को वैसे दोस्तों यह डिवर्स रुक सकता आ अगर जैस्मिन के माबाप पासपोर्ट वाली बात फत्य को बता दे तो उसके बाद तो सारा दूद का दूद और पानी का पानी हो जाएगा कि कौन है एक सचा लाइफ पार्टनर फत्य के लिए वेल गाईज अब ये तो अपकमिंग एपिसोड में ही पता चलेगा कि क्या सच में तेजो फत्य को डिवार्स दे देगी या उससे पहले ही फत्य को हो जाएगा अपनी गलतियों का एहसास और पता चल जाएगी जैस्मिन की सच्चाई वसे क्या ख्याल है आप लोग का कॉमेंट सेक्शन में ज़रू शेयर करें और टीवी शोज और बॉलवूट के ऐसी ही लेटस्ट अपडेट के लिए चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले